2024 लोकसभा चुनाव को मद्देनजर रखते हुए भारतीय जनता पार्टी ने नई टीम की घोषणा की। बता दें कि वसुंधरा राजे और रमन सिंह को बनाया उपाध्यक्ष। बीजेपी लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर अपनी तैयारियों को गति दे चुकी है। इसी कड़ी में शनिवार को यानी कि आज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष JP Nadda ने अपनी टीम में कई बदलाव किए। जेपी नड्डा की नई टीम में राजस्थान की पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे को उप मुख्यमंत्री बनाया गया, तो वहीं तेलंगाना के पूर्व बीजेपी अध्यक्ष बंदी संजय कुमार को नेशनल सेक्रेटरी का पद दिया गया। बीजेपी की सेंट्रल टीम में कांग्रेस नेता और पूर्व डिफेंस मिनिस्टर ए के एंटनी के बेटे अनिल एंटनी को भी जगह दी गई है। इसके अलावा एएमयू के पूर्व वीसी और पसमांदा मुस्लिम समाज से आने वाले यूपी के एमएलसी तारिक मंसूर को भी टीम में शामिल किया गया है। आज जारी की गई इसी नई सूची में तेरह उपाध्यक्ष और नौ महासचिव शामिल हैं। नई सूची में ज्यादातर पदाधिकारियों को उपाध्यक्ष, महासचिव और सचिव के पद पर बरकरार रखा गया है। सूची में तेरह उपाध्यक्ष, नौ महासचिव, संगठन महामंत्री बीएल संतोष और तेरह सचिव शामिल हैं। भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष JP Nadda ने शनिवार को यानी कि आज अपनी राष्ट्रीय टीम में फेरबदल करते हुए उत्तर प्रदेश के एक पसमांदा मुसलमान को पार्टी का राष्ट्रीय उपाध्यक्ष और तेलंगाना इकाई के पूर्व अध्यक्ष बंदी संजय कुमार को राष्ट्रीय महासचिव बनाया है। भाजपा ने कर्नाटक के नेता सी टी रवि और असम से लोकसभा सांसद दिलीप सैकिया को महासचिव पद से हटा दिया है। भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष JP Nadda ने रविंद्र राजू को असम, त्रिपुरा और विवेक दधकर को अंडमान और निकोबार के लिए प्रदेश महासचिव नियुक्त किया है। वहीं अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय यानी कि एएमयू के पूर्व कुलपति तारिक मंसूर को उपाध्यक्ष बनाया गया है। वो वर्तमान में उत्तर प्रदेश विधान परिषद के सदस्य हैं। उन्हें नई टीम में शामिल करने के फैसले को पसमांदा मुसलमानों के लिए पार्टी की पहल का हिस्सा माना जा रहा है। उत्तर प्रदेश से ही पार्टी के सांसद राधा मोहन अग्रवाल को महासचिव बनाया गया है। वहीं बिहार से लोकसभा सांसद और पूर्व केंद्रीय मंत्री राधा मोहन सिंह को पार्टी उपाध्यक्ष के पद से हटा दिया गया है। वहीं कांग्रेस के वरिष्ठ नेता ए के एंटनी के बेटे अनिल एंटनी को राष्ट्रीय सचिव बनाया गया है। साथ ही बता दें कि बी एल संतोष को राष्ट्रीय महामंत्री बनाया गया है। वहीं शिव प्रकाश को राष्ट्रीय सह संगठन महामंत्री की जिम्मेदारी दी गई है। कोषाध्यक्ष की जिम्मेदारी उत्तर प्रदेश के राजेश अग्रवाल को दी गई है। वहीं उत्तराखंड के नरेश बंसल को सह कोषाध्यक्ष बनाया गया है। इसके अलावा बीजेपी ने आठ राष्ट्रीय महामंत्री भी बनाए हैं। इसमें अरुण सिंह, कैलाश विजयवर्गीय, दुष्यंत कुमार गौतम, तरुण चुग, विनोद तावड़े, सुनील बंसल, संजय बंदी और राधा मोहन अग्रवाल का नाम शामिल है।